पारिस्थितिकी तंत्र किस प्रकार का तंत्र है? तो खुला तंत्र है। खुला तंत्र, इसको विवृत तंत्र भी कहते हैं, ओपन। नेक्स्ट, प्राणहिता किसकी सहायक नदी है? तो एक गोदावरी की सहायक नदी है। गोदावरी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, इसके बाद कृष्णा नदी। गोदावरी के अन्य सहायक नदियों में इंद्रावती, वेनगंगा, पेनगंगा, प्रवरा, मांजीरा आदि भी हैं। चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। ये बाघ रिजर्व है, tiger reserve. Kamlang tiger reserve Arunachal Pradesh में है, सत्यमंगलम तमिलनाडु में है, औरंग असम में है और पक्के टाइगर रिजर्व अरुणाचल में है। नेक्स्ट डोंगरिया को कोंध है ये। डोंगरिया कोंध जनजाति कहाँ पाई जाती है? खोंड तो उड़ीसा में पाई जाती है। नेक्स्ट है कि राज्यसभा में लंबित विधेयक जो लोकसभा द्वारा पारित नहीं किया गया है, लोकसभा के विघटन के पश्चात व्यपगत नहीं होगा, यानी समाप्त नहीं होगा। लेकिन यदि लोकसभा द्वारा पारित हो और राज्यसभा द्वारा पारित न हो, उस स्थिति में यदि लोकसभा का विघटन हो जाएगा तो वो विधेयक व्यपगत हो जाएगा। नेक्स्ट, मोरारजी देसाई की अध्यक्षता में प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन कब किया गया था? तो यह गठन किया गया था उन्नीस सौ छाछठ में। बाद में मोरारजी देसाई ने इस्तीफा दे दिया था, तो प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष बने थे हनुमंतैया। प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग ने ही लोकपाल और लोकायुक्त की गठन की सिफारिश की थी। केंद्र में द्वैत शासन तथा प्रांतों में स्वायत्त शासन का प्रावधान किस अधिनियम द्वारा किया गया था? तो यह किया गया था 1935 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा। ये ब्रिटिश काल में आए अधिनियमों में सबसे बड़ा एवं विस्तृत अधिनियम था और भारतीय संविधान का 75% हिस्सा इसी अधिनियम से लिया गया है। अगला, अखिल भारतीय राजनीति में महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह कौन था? तो रौलेट सत्याग्रह था, जो रौलेट एक्ट के विरुद्ध हुआ था 1919 में। नेक्स्ट, जिया तरंग आंदोलन किस राज्य में हुआ था? तो ये हुआ था मणिपुर में। ये सविनय अवज्ञा आंदोलन जो उन्नीस सौ तीस से चौंतीस के बीच चला था, उसी के दौरान हुआ था। और इस आंदोलन में नागालैंड की एक महिला थी रानी गैडल्ली, उन्होंने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और ब्रिटिश सरकार ने उन्हें जेल में कैद कर दिया था और आज़ादी के बाद छूटी थी। और जवाहरलाल नेहरू ने रानी गैडल्ली को रानी की उपाधि दे दी थी इसी दौरान। नेक्स्ट है, भगवान बुद्ध की मूर्ति सबसे पहले किस कला में बनी थी? तो बनी थी मथुरा कला। दो कलाएं फेमस थी, मथुरा कला और गंधार कला।
नेक्स्ट, गोपथ ब्राह्मण किस वेद का हिस्सा है? तो अथर्ववेद का। शतपथ और तैतरीय ब्राह्मण किस वेद का हिस्सा है? तो यजुर्वेद का है। पंचविश किसका है? सामवेद का है। ऐतरेय तथा कौशिकी ब्राह्मण किसका है? तो ऋग्वेद का है। अगला है, कोई जहाज नदी से समुद्र में जाता है तो वह कुछ ऊपर उठ जाता है। इसके कारण यह कि समुद्र की लवणता अधिक होने के कारण उसका घनत्व अधिक होता है। अगला है, जब लिफ्ट त्वरित गति से नीचे आए तो व्यक्ति का भार उसके वास्तविक भार से घटा हुआ प्रतीत होगा, यानी कैसा होगा? घटा हुआ। इसी तरह यदि लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जाए, ऊपर की दिशा में, तो यहाँ बढ़ा हुआ प्रतीत होगा, और जब नीचे आए तो घटा हुआ प्रतीत होगा। और जब लिफ्ट समान गति से ऊपर या नीचे जाए तो व्यक्ति के भार में कोई परिवर्तन नज़र नहीं आएगा, नहीं महसूस होगा। यदि नीचे आते समय लिफ्ट की डोरी टूट जाए तो व्यक्ति का भार शून्य प्रतीत होगा। अगला है, सापेक्षता का नवीन सिद्धांत किसने दिया? तो ये दिया था जे बी नार्लीकर ने। अगला है, दूध की शुद्धता मापने वाला लैक्टोमीटर किस सिद्धांत पर काम करता है? तो ये आर्किमिडीज के सिद्धांत पर काम करता है, नहीं प्लवन के सिद्धांत पर। तैरती हुई वस्तु का भार उसके द्वारा हटाए गए भार के बराबर होता है, इसी सिद्धांत पर काम कर काम करता है लैक्टोमीटर। अगला है, कैश मेमोरी कहाँ पाई जाती है? तो कैश मेमोरी मुख्य मेमोरी और सीपीयू के बीच में पाई जाती है। कैश मेमोरी सबसे तेज़ मेमोरी होती है, लेकिन इससे भी तेज़ एक मेमोरी होती है जिसे रजिस्टर मेमोरी कहते हैं। अगला है, सरकार के घाटे में सबसे बड़ा घाटा कौन सा होता है? तो होता है राजकोषीय घाटा। और इसके पश्च और इससे थोड़ा छोट दूसरे नंबर का घाटा होता है राजस्व घाटा, और सबसे छोटा घाटा होता है प्राथमिक घाटा। अगला है अनुच्छेद दो सौ अड़सठ के विषय में देखते हैं। तो इसमें वैसे कर का प्रावधान है जो केंद्र द्वारा लगाया जाता है किंतु राज्य सरकार द्वारा एकत्र किया जाता है, जैसे स्टाम्प शुल्क केंद्र लगाती है लेकिन राज्य सरकार एकत्र करती है। दो सौ उनहत्तर में है कि जो केंद्र द्वारा लगाया जाता है और एकत्रित किया जाता है किंतु समस्त राजस्व राज्यों को सौंप दिया जाता है, जैसे उत्तराधिकार शुल्क, उत्तराधिकार में पाई संपत्ति, संपदा पर शुल्क, संपदा पर शुल्क, सवारियों पर सीमा कर, रेल भाड़ा में सवारियों पर कर, ये सब जो है केंद्र द्वारा लगाए जाते हैं किंतु समस्त राजस्व राज्यों को सौंप दिया जाता है। अनुच्छेद 270 में ऐसे करों का प्रावधान है जो केंद्र द्वारा लगाए जाते हैं और एकत्र किए जाते हैं किंतु राज्यों के बीच बांट दिया जाता है, जैसे इनकम टैक्स, आयकर।
अगला है कपड़ा उद्योग के पश्चात कृषि पर आधारित दूसरा बड़ा उद्योग कौन सा है? तो चीनी उद्योग है। नेक्स्ट है किसी के घर की होने वाली तलाशी के लिए एक शब्द कौन सा है? तो खाना तलाशी। अगला है लंबे बालों वाले स्त्री को क्या कहते हैं? एक शब्द है केसिनी। और अगला है कि जो घर गिर गया हो उसके लिए एक शब्द क्या है? तो उसको कहते हैं खंडगृह।